Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में हम फिल्टर फीडिंग के बारे में पढ़ेंगे। एक्चुअली रिचा की ये रिक्वेस्ट थी कि इसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊं, तो रिचा ये है वो वीडियो। इसके अंदर हम फिल्टर फीडिंग मोलस्का में कैसे होती है, पॉलीकीट्स में कैसे होती है, इसके अलावा Echinoderms में कैसे होती है, ये डिस्कस करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो फिल्टर फीडिंग क्या होता है, यहाँ लिखा हुआ है एक मेथड होता है जिससे कि फूड को ऑब्टेन किया जाता है, मतलब ऑर्गेनिज्म फूड का इंटेक करते हैं। कैसे? By randomly filtering the water. तो बेसिकली ये एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स में देखने को मिलता है ज़्यादातर, बट उसके अलावा और भी ऑर्गेनिजम्स में देखने को मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हो स्मॉल साइज्ड इनवर्टिब्रेट्स में देखने को मिलता है, कुछ बर्ड्स में भी देखने को मिलेगा, शार्क्स और वेल्स के अंदर भी देखने को मिलता है। तो बेसिकली वाटर को फिल्टर करके उसमें से फूड पार्टिकल्स को लिया जाता है, उसका इंटेक किया जाता है, तो उसी को हम फिल्टर फीडिंग बोलते हैं। ये एक ऐसी प्रोसेस भी मानी जाती है जो वाटर क्लैरिफिकेशन में हेल्प करती है, तो वाटर को प्यूरिफाई करने में भी हेल्प करती है, क्योंकि उसके अंदर से सारे वो फूड पार्टिकल्स हट चुके होंगे, तो वाटर क्लैरिफाई हो जाएगा। इसीलिए इकोसिस्टम इंजीनियर्स बोला जाता है इन ऑर्गेनिजम्स को जो कि फिल्टर फीडिंग करते हैं। ठीक है, अगर इसके हम टाइप्स की बात करें तो दो टाइप होते हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल। क्या डिफरेंस है दोनों के बीच में? तो इंटरनल फिल्टर फीडर जो होते हैं उनके अंदर बास्केट लाइक फीडर होता है बॉडी के अंदर, तो इंटरनल इसीलिए हो गया। तो उनके अंदर फिल्टर बॉडी के अंदर, बॉडी कैविटी के अंदर प्रेजेंट है, बास्केट लाइक है, जैसे हमारी सीव होती है, छन्नी होती है, वैसा ही ये काम करता है। तो फिल्टर की तरह काम कर रहा है बट बॉडी के अंदर है, इसीलिए इंटरनल हो गया। एक्सटर्नल फिल्टर फीडर्स जो होते हैं ये ग्रैबिंग मोशन यूटिलाइज करते हैं, मतलब किसी सब्सटेंस को ग्रैब करेंगे, कैसे? एक टाइप का फिल्टर बाहर निकाल के। तो जैसे अगर ये इनकी बॉडी है तो एक फिल्टर, जैसे यहाँ फूड पार्टिकल्स और वाटर वगैरह है, तो ये फिल्टर को बाहर निकालते हैं बॉडी से और इस सारे कंटेंट को अंदर ले जाते हैं, रिट्रैक्ट कर लेते हैं। तो ये फिल्टर रिट्रैक्टेबल होता है, जैसे यहाँ लिखा हुआ है। तो वापस से उस फूड को, उस फूड पार्टिकल्स कंटेनिंग जो भी वाटर है उसको अंदर ले जाएंगे। तो ये एक्सटर्नल फिल्टर फीडर होता है और ये ग्रैबिंग मोशन होता है क्योंकि वो ग्रैब कर रहे हैं कुछ कंटेंट को जो कि बाहर प्रेजेंट है। ठीक है, तो दो टाइप के फिल्टर फीडर्स होते हैं जो मैंने आपको बताया। हर एक जो भी कैटेगरी आपने रिचा पूछी थी उसके बारे में मैं बता देती हूँ। तो सबसे पहले मोलस्का का बताते हैं। मोलस्का जो होते हैं इनके अंदर फिल्टर सस्पेंडेड डेब्री जो होता है, फूड पार्टिकल्स जो होते हैं उसे वाटर से निकाला जाता है। तो जो भी सस्पेंडेड डेब्री है, फूड पार्टिकल्स हैं, उन सबको फिल्टर किया जाएगा from water using their gills. तो गिल्स यहाँ पे हैं जो कि फिल्टर करने में मदद कर रहे हैं। तो वाटर में से डेबरी फूड पार्टिकल को निकालने में मदद कर रहे हैं। ज़्यादातर बायोवैल्व्स नाम की जो कैटेगरी होती है मोलस्का के अंदर, उसके अंदर ये वाली चीज़ जो होती है वो आपको देखने को मिलती है। तो फिल्टर फीडर्स मेनली बायोवैल्व्स की कैटेगरी से बिलोंग करते हैं मोलस्का में। अब यहाँ पे एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि सीलिया होते हैं, तो सीलिया जो कॉन्टिन्यूसली बीट करते रहते हैं और जब भी वो सीलिया बीट करेंगे तो वो फिर वाटर को अंदर लेके आते हैं एक चैम्बर में, जिसे इंफ्रा ब्रैकियल ब्रैंकियल चैम्बर बोलते हैं। तो बेसिकली एक चैम्बर है जिसके अंदर वाटर जो होगा, जिसके अंदर फूड कंटेनिंग जो भी पार्टिकल्स हैं वो सारे प्रेजेंट होंगे, सीलिया उन सबको एक चैम्बर में ले आएगा, ठीक है। और क्योंकि फूड पार्टिकल्स थोड़े हैवी होते हैं तो वो इजीली बॉटम की साइड पे उस कैविटी के, उस चैम्बर के नीचे सेटल डाउन हो जाते हैं। और जब वो जहाँ पे जिस भी एरिया में वो सेटल होते हैं वहाँ पे म्यूकस होता है, तो म्यूकस जो होता है उन सारे फूड पार्टिकल्स को ट्रैप कर लेता है, पकड़ लेता है, ठीक है। और ये फिर फूड पार्टिकल्स जो हैं फिर माउथ के पास भेजे जाते हैं, वहाँ से ईसोफेगस यानी फूड पाइप में, स्टमक में डाइजेशन के लिए भेजे जाएंगे। तो मोलस्का में इस तरीके की फिल्टर फीडिंग देखने को मिलती है। पॉलीकीट्स जो होते हैं, पॉलीकीट्स बेसिकली एनिलीडा की एक क्लास है। तो इसके अंदर दो टाइप की आपको आ, मिलेगी कंडीशन, एक नॉन सिलेक्टिव होता है, एक सिलेक्टिव फिल्टर फीडिंग होता है। क्या डिफरेंस है? नॉन सिलेक्टिव होता है जिसके अंदर सैंड के सारे पार्टिकल, सैंड जो होता है उसे इंजेस्ट कर लेते हैं और साइज का कुछ भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाता, तो नॉन सिलेक्टिव है। यानी फूड पार्टिकल किस साइज का है, कौन से वाले फूड पार्टिकल को लेना है, ये सारी चीज़ें पहले से डिसाइडेड नहीं होती हैं, तो साइज के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाता, इसीलिए नॉन सिलेक्टिव फिल्टर फीडिंग इसे बोलते हैं। दूसरा जो होता है सिलेक्टिव फिल्टर फीडिंग होता है, इसके अंदर क्या होता है, टेंटिकल्स वगैरह होते हैं, बकल ऑर्गन्स होते हैं जो कि पार्टिकल्स को, किसी स्पेसिफिक साइज के पार्टिकल्स को सिलेक्ट करते हैं और उन्हीं को अंदर लेके जाया जाता है फिल्टर फीडिंग के थ्रू, उन्हीं को फीड किया जाता है। तो वो ऐसे पार्टिकल्स होते हैं जिनके अंदर न्यूट्रिएंट कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है। तो सिलेक्टिव फिल्टर फीडिंग होगी जहाँ पे high nutrient containing food particles को ही सिलेक्ट कर, करा जाएगा बेस्ड ऑन their size, ठीक। नेक्स्ट आप देख सकते हो यहाँ आपको लिखा है कि कुछ टेंटिकल्स भी होते हैं, टेंटिकल्स के ऊपर सीलिया भी प्रेजेंट होता है और यही सीलिया है जो फूड पार्टिकल्स को गैदर करके ओरल सरफेस मेनली माउथ के पास लेके जाएगा और फिर वहाँ से अंदर डाइजेशन के लिए भेजेगा। तो ये प्रोसेस पॉलीकीट्स में होती है।
नेक्स्ट Echinoderms हैं। Echinoderms में आपको याद रखना है, स्टारफिशेज आती हैं तो आपको पता है। अब ये जो होते हैं ये सस्पेंशन फीडर्स होते हैं। सस्पेंशन फीडर्स का मतलब क्या होता है कि ये अपना फीडिंग अपरेटस को यूज करते हैं to collect the food particles from water. Suspended food particles को सबको इकट्ठा करने के लिए फीडिंग अपरेटस का यूज करते हैं, इसीलिए सस्पेंशन फीडर्स इन्हें बोला जाता है। इनके पास अलग-अलग टाइप का फीडिंग अपरेटस होता है, सबके अंदर सेम नहीं होता है, बस काम उसका सेम होता है कि फूड पार्टिकल्स को कैप्चर करना है, वाटर से अलग करना है, तो और म्यूकस या स्टिकी थ्रेड्स वगैरह की मदद से वो उन फूड पार्टिकल्स को ट्रैप कर लेते हैं और फिर माउथ के पास भेज देते हैं। तो ये प्रोसेस होती है फिल्टर फीडिंग की Echinoderms में। अ, रिचा, एक और चीज़ मैं बता दूं, मैं botany बैकग्राउंड की हूँ, मैं zoology बैकग्राउंड की नहीं हूँ, तो जितना मुझे समझ आया ये कॉन्सेप्ट उतना मैंने आपको समझा दिया। अगर आपका कुछ भी डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना, और अगर इससे डिटेल में कुछ चाहिए तो मुझे कंटेंट प्रोवाइड कर देना, मैं वैसा, अ, जो भी है, अ, टॉपिक उस तरीके से आपको पढ़ा दूंगी, ठीक है। तो ये थी आज की क्लास जिसके अंदर हमने फिल्टर फीडिंग के बारे में पढ़ा। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye, thank you.